आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेडमी या फिर एमआई फ़ोन को रीसेट होने के बाद चालू कैसे करें या फिर रीसेट करने के बाद स्टार्ट कैसे करें। तो फ़ोन को रीसेट करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आता है। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में Mi U I eleven twelve thirteen आ सकता है। तो यहाँ पे आपके फ़ोन का मी यू आई अलग हो सकता है। तो कुछ ऐसा पेज आपके सामने आता है। तो नीचे इस एरो पे क्लिक करिए। उसके बाद अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करिए। तो इंग्लिश ऑलरेडी सेलेक्ट होता है। तो यहाँ पे अब नीचे इस एरो पे क्लिक करिए नेक्स्ट करने के लिए। उसके बाद आपका कंट्री ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाता है। अगर नहीं होगा तो यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करिए। तो जैसे कि इंडिया पहले से सेलेक्ट है तो हम इसे नेक्स्ट करेंगे। तो नीचे इस एरो पे क्लिक करिए। अब उसके बाद आएगा terms and condition, user agreement. तो नीचे यहाँ पे इस प्राइवेसी पॉलिसी को सेलेक्ट करिए, यानी कि एग्री करिए। तो इस पे क्लिक करिए और नीचे इस एरो पे क्लिक करिए। अब उसके बाद अगर आपके फ़ोन में नेट नहीं है तो यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करने को कहेगा। तो अगर आपको नहीं करना है तो स्किप आएगा नीचे, इस पे क्लिक करिए। अब आपको वेट करना है गेटिंग your phone ready, तो कुछ मिनट्स का वेट करिए। अब यहाँ पे अगर आपको अपने किसी दूसरे फ़ोन से इस वाले फ़ोन में डेटा ट्रांसफ़र करना है तो आप कर सकते हैं। तो हम डोंट कॉपी करेंगे नीचे। उसके बाद फिर से वेट करिए। हम अकाउंट नहीं बनाएंगे तो नीचे स्किप ऑप्शन पे क्लिक करिए। यहाँ पे स्किप करिए फिर से। तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं नीचे मोर ऑप्शन पे क्लिक करिए, एक्सेप्ट करिए। यहाँ पे स्क्रीन लॉक लगाना है तो लगा सकते हैं, हम बाद में लगाएंगे तो स्किप कर रहे हैं। ओके करिए। तो यहाँ पे आपका फ़ोन अब रेडी हो गया है। इस एरो पे क्लिक करिए, एग्री करिए। यहाँ पे आप क्लासिक या फिर ऐप ड्रॉअर सेलेक्ट करिए जो आपको यूज़ करना है। उसके बाद सेटअप कंप्लीट आएगा तो इस एरो पे क्लिक करिए। यहाँ पे ऐप्स लोड हो रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ सेकंड्स का और वेट करिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका फ़ोन चालू हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।